सुप्रिम कोट के बारा फ्रवरी के आदेशा नुसार एरसीज को लेटर देकर PSL की प्रॉपरटीज के लिए प्रॉपोजल मांगे थे और वही सभी इती बृत्तान्तर रिपोर्ट में मेंशन किया है। सभी AIRCs ने अपने proposals में time period, terms and conditions, fees और properties के areas mention किया है। किसी AIRCs को के वल prime location की property चाहिये तो कोई AIRCs due division करने के बार अपना decision देंगे इस प्रकार सभी AIRCs ने अपना decision दिया है। पिछले EOI प्रोसेस को ध्यान में रखते हुए कमिटी के अनुसाथ उनके पास सुमोटो प्रपजल्स आये हैं। इंडो योकी इंस्टिटीट अफ हेल्प का प्रपजल भी आया हैं। इस प्रपजल को लोड़ा कमिटी आगे लेकर जाना चाहती हैं। और सुप्रिम कोर्ट कोर्ट ने उन्हें पूरी जानकारी लेने का आदेश दिया हैं। तथा टाइम टू टाइम कमिटी को इस विशेव पर सुप्रिम कोर्ट को अपदेश देने पड़ेंगे। कई स्टेट गवर्मेंट्स की लैंड पॉलिंग पॉलिसीजें स्टेट गवर्मेंट की मानने सुप्रिम कोर्ट ने कमिटी को दिये हैं। इस दवरान स्टेट गवर्मेंट्स और डेवलेंट मेंट ऐथरोटीज के संदर्भ में भी कोर्ट ने कमिटी को इजाजत दिये हैं। लोडा कमिटी को आगे भी वीबसाइत पर लोट् campaigns करने के बाद प्रपोजल देने फिर से बिडिंग चाब हो गया। इसी निवेशकोंग को रही निवेशकोंग की बाद जनलो प्रतिष्टान ने भारत के सभी PSL निवेशकोंग की तरफ से जो समस्याय आये थी उन पर मानने सुप्रिम कोट में इवडन्स के साथ आये लगाये थी। उस पर जस साब ने स्टेटमेंट दिया है कि निवेशकोंग के उपर हम अन्याय नहीं होने देंगे। आपके सभी प्रकार के प्रॉब्लेम हम सौल्व करेंगे। सेबी ने भी डेटा के बारे में विशलशन देते हुए कहा कि हमने अभी सिर्फ डेटा इकटा किया हैं। बा प्रतिष्टान पन पूरा बरसा रखाएं। हम उनकी आखरी समश्चा तक को कानून के तरके से कोर्ट में रखेंगे और उनके लिए खड़े रहेंगे। PSL के माटर में निवेशकों को गुमरह करने के लिए अब लोग काम कर रहे हैं। ऐसे लोग PSL इन्वेश्टर्स को अलग-अलग जगहों से पैसे दिलवाने के जूटे आस्वाशन देकर गुमरह कर रहें। ऐसे कुछ लोग PSL निवेशकों को यह भी कहते हैं कि हम केवल आ रोड़ा कमिटी द्वारा ही दिये जाएंगे और किसी भी एक राज्य या समों को अलग से पैसे नहीं देज़ें।